नमस्कार दोस्तों मैं सिविल एंजिनेर रहुल कुमार अपने यूट्यूब चैनल सिविल एंजिनेरिंग पॉइंट में आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम आपको ये इंची टीप पॉइंटने का बताएंगे और इसको कैसे मेजर किया जाता है आज का मेरा पॉइंट इसी पर होने वाला है दोस्तों वीडियो स्टाट करने से पहले लिज आप मेरे चैनल को थोड़ा सस्क्राइब कर लिजिए और बेल आइकन का घंटी भी दबा दीजिए इससे आपको फायदा ये होगा कि जैसे ही हम कोई वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोट से पढ़ा जाता है एक इंच कितना होता है अब देखिए जो उपर वाला ये मेरा भाग है यहां से एक दो तीन चार पांच छे साथ ताठ जितना भी आगे जाए ये जो मेरा उपर वाला भाग है ये मेरा इंच होता है यहां से यहां के बीच एक इंच बोलेंगे यहां से बीच एक इंच होगा मने जैसे यहां से स्टाट होता है मेरा टेप एक चोल में यहां से स्टाट होता है यह जो है न पोर्शन यहां से स्टाट होता है यहां से स्टाट करेंगे तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस यह मेरा इंच होगा अगला जो मेरा कोई हम बताते हैं यहां कि लिए राएगा एक यह देखिए यहां एक हुआ बीच वाला लाइन एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ यह आठ लाइन हो गया इस में से जो मेरा यह बीच का लाइन है है चोध लाइन यह यह देखिए हैं कि यह हो गया इसके बाद यह मेरा त्यक्राइण यह बीच में मिलएन अगन न यहां यह नहीं घ्यार अगा यह लाइन आगा इसको मोलग बोलेंगे एक बटा चार-इंच इस लग게 कि यह जो मेरा लाइन आएगा यह जो मेरा लाइन आएगा यह जो बीच वाला लाइन होगा इसको बोलेंगे हम लोग एक वेड़ दूर मने आधा इंच एक वट डूर दीये और यह जो लाइन हैगा दीन बटा मोटा 4 इसको बोलेंगे इसको क्या मोटा' कि दा च्यारी इंच बोलेंगे इस लाइन को इस लाइन को तीन वठा चार इंच बोलेंगे इस तरह से हम पड़ते हैं और यहां से यहां कि चारें एक इंच अगर आपको कोई बोल दिता है डेड़ इंच कितना होगा यहां से और यहां के बीच में डेड़ इंच होगा चाहे कहें भी आपड़ी है यहां के बीच में डेड़ इंच होगा कोई बोल दिया सवा इंच यहां एक बटा चार इंच यहां से यहां होगा कोई बोल और फूट कितना गोलते हैं हम इताते हैं एक हूच फूट में 12 इंच होता है हमें Mr. होता है यह फूट में henorm किटना कमलेंगे 12 इंच इसी हम तो समु90 बता दिय जो यहां से यहां तक एक इंच होगा यह दूसरा यह तिसरा ऐसे ही आप बारह तक चाहिए एक दो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, एगारो, बारह अब देखिए यहां 12 आया तो एक लिख दिया ना यह आपका हो गया एक फूट अब बारह सागे जाएगे तो ते 13 इंच, तो एक फूट एक इंच इ Así, आठ एक फूट, इन्च लानवो लिख पा इंच, एक फूट, इंच इनचा. आठ एक cricket, चार इनच, आठ, बारहों न्च, तो बारह एंच- पर बारह ऊगे फीर 5 इंच, यहां से और यहां के बीच का जो मेरा दूरी है यहां यह एक फीट से यहां से आगे बढ़ेंगे और यहां तक का जो दूरी है बारा इंच यह भी है तो बारा बारा इस चोबीस हो गया तो यह आपको दो फीट हो गया इसको हम लोग फूट में पढ़ते हैं ठीक है इसमें को कामेंट करके पूचत सकते हैं उसमें कोई आपको प्रोपलम वाली बात नहीं आने चाहिए अब देखिए अगला जो मेरा है वो है एमें आपको आपको M.m. पढ़ने के लिए आप आज आए अब नीचे वाली लायन में इस लाइन पर आ जाहिए इसमें आपको M.m. के बारे म अब के यह जो मेरा लाइनिंग है छोटा वला में यह स्ट पांच सिस्टाथ father みल् only compare दोसं के-सsे लेंहां तक है यह से लेकर तक जोटा वाला में यह यह मोता है इसको आम लों भुलेंगे है में यह आपका दस एम्म टोट लै और इसके बीच में जो हो था है ग्रेपी है मतलब यहां से और यहां के बीच में जो होता है यह 10 mm होता है और 10 mm में आपका होता है यहां से यहां से यहां से यहां तक के बीच में आपको एक सेंतिमीटर में हो गया 10 mm लिख जता हूँ दखिए यहां से यहां तक यह आपका 10 mm हो गया यह आपका 10 mm हो गया, यहां से यहां था, मतलब 10 mm is equal to 1 cm, सब जगा यहां ही फोलो हो गरो ले, ऐसे, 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 अब देखिए, यहां सब से पहले देखिए, यहां पर, यह हो गया मेरा 1 mm, 1 cm, 2 cm, 3 cm, 4 cm, 5 cm, 6 cm, 7 cm, 8 cm, 9 cm, उसके बाद 10 cm, अब 10 cm में कितना हो गय 100 mm आजाएगा, कितना हो जाएगा, अब 1 cm में 10 mm आता है, तो 10 cm में 100 mm आएगा न, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, और इधर का एक, यह वाला 100, यहां गए आपका 100 mm, तो mm और cm अब समझ गए, आप आगे वाला देखते हैं, मीटर, मीटर कितना को कहते हैं, एक मीटर कितना को कहते हैं अब देखें, आप जानते हैं, एक मीटर में आपका कितना होता है, 100 cm, आप देखें, यहां पर 100 cm आगे, 10 cm आगे, 10 cm आगे, 10 हो गया, यह 20 हो गया, यह 30 cm, यह 50 cm, यह 60 cm, यह 70 cm, यह 80 cm, यह 90 cm, और यह यह आपका 100 cm, सब किसथ एक हो जाएगा सो सेंटिमेटर में आपका एक मीटर होता है यहां से इधर आपका सब सेंटिमेटर हो गया और सब की बीच में 10-10 अमेम उत्व लगध कर देना है मुल्टिप्लाई करिएगा तो आपको यहां से इधर जितना भी है 1000 यहां तक पूरा यहां तक आपको 1000 यहां से लेके पूरा कि यहां तक यह आपका हो जागा 1000 यहां कि समझ गए आप देखिए कोई आप से पूश सकता है एक एक मीटर में तो आप जानते हैं 3.28 फीट होता है यहां पर तीन फीट आ गया ना उपर वाला में आप देखिए नीचे वाला मीटा रहा है उपर ला फीट है तीन फीट 3.28 हमको बोला है मतलब 3.28 आपका मीटर होता है फीट होता है एक मीटर में तो थीपॉइंट अब यह नहीं आपको यहां कन्फूज हो रहा है यहां तो 3.3 लिखा हुआ है यहां तो 3.28 बोला है अब देखिए आपको बताते हैं एक इंच में एक इंच में आपको 0.08 फीट होता है समझ गया तो उस हिसाब से आपको यह नकर ऐस Lewis कन्फूज में आ रहे हैं यह क्या लिख दिया है पतलब आप एक से बारह को दिभाइड करिएगा bir True बारह तो आप यह सारा फीट में बलट हो जाए गाए आपका जो इंच है यह फीट में आपको अलता हो पूस ही साब से आप 2 मतलब इंच नहीं समझना आएगा 3.28 मतलब दो आपका इंच होगा या कुछ भी उसको फीट समझना है 3.28 फीट तो वहीं यहां पर आके होता है आपका 3.28 फीट अब अगला देखते हैं सूट एक सूट कितना को बोला जाता है देखिए एक सूट कितना को बोला जाता है एक सूट कितना को कहते हैं अब देखिए शूट बराबर होता है आपका आठ सूट में होता है एक इंच यहीं सूट का पढ़ने का फर्मूला होता है अब देखिए यह आपका यह आपका उपर वाला भाग यह उपर वाला भाग बताए थे ना देखिए यहां से यहां तक एक इंच है इसके बीच का जो है ना देखिए एक दू तीन चार पान छो साथ आठ यह जो सब हो गया यह वला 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 और यह वला एक दो तीन चार पान छे साथ आठ यहां से यहां तक के बीच में जो यह लाइनिंग है मेरा यह होता है आठ लाइनिंग होता है इससे तो 16 है एक अब छोड़ के पढ़ना ह यह आपको 8 सूथ ह हो गया मतलब 8 सूथ में 1 इंच को और यह जो होता है न यह आधा सूथ को इंडिकेट सबसेंट पॉंटेंट है बहुत लोग को नहीं पता रहाता है आपको बता दूंग एक याड में होता है थिरी फूट यार नौसट चाओद अगर सेंटीमेटर में लिखेंगे तो होगा नाइन वाइन पॉइंट फॉर सेंटीमेटर अब देखिए एक याड एक याड काम लोग फूट में पढ़ेंगे एक याड को कितना कहते हैं देखिए एक फूट दो फूट और तीन फूट यहां हम लोग आएंगे यहां आएंगे यह आपका हो जाएगा तीन फूट यह जो आपका यह जो मेरे तीन फूट यहां जो आएगा उपर लाइन यह एक याड हो जाएगा यह एक याड हो सेंटीमेटर की आको कॉनवर्ट करते हैं 9.1 यह हो गया आपका 91 सेंटिमेटर हुगा 91.4 है तो देखिए एक दो तीन चार यह जो मेरा है चार हो गया यह जो यह जो मेरा लाइन है यह वाला यह मेरा यह 95 सेंटिमेटर हो गया है सेम यह प्रोसेस यहां भी चलेगा 914 में बस इसमें 10 से मल्टिप्लाई कर देना है यह 900 में 10 में यह 4 में यह आपका 914 में हो गया है दोस्तों आप को अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को प्लीज सस्क्राइब कर लिजे और बेल का आइकन दबा दिजे इससे बेनिफीट और फायदा आपको यह होने वाला है कि जैसे ही आप हम को वीडियो अपलोड करेंगे आपको यह मिल जाएगा नोटिफिकेशन और मेर दोस्तों मिलता है अगले वीडियो में तब तक के लिए आप अपने और अपनों का जरूर ख्याल लखें और कमेंड करके हमें यह जरूर बताएं हम आपके लिए कैसा वीडियो लाएं जो आपके लिए बेटर हो ठीके मिलता है अगले वीडियो में एक नए एनर्जी के